प्रधान मंत्री मूदी को इन तस्वीरों के साथ पहले देखें क्योंकि प्रधान मंत्री का ये काफिला आगे बढ़ता हुआ जहां पर बड़ी संक्या में लोगों की मौजूद की है प्रधान मंत्री ओडिसा में मौजूद है और करोडों की सौगात प्रधान मंत्री की तर पर मौझूद और ये बड़ा सभास्थल है और इस सभास्थल में दोनों तरफ लोगों की बड़ी संख्या में मौझूद गी करोडों की योजना की सौगात प्रधान मंत्री ओडिसा के लिए दौरे पर लेकर आये हैं लगातार प्रधान मंत्री मोधी के ये दौरे तय हैं कल भी दक्षन के दो राज्यों के दौरे प्रधान मंत्री की तरफ से किये गए और वहां से प्रधान मंत्री ने 140 करोड भारतियों को अपना परिवार बताया पलटवार लालू प्रसाद यादेव के उस स्टेटमेंट का किया जुसमें प्रधान मंत्री पर नीजी हमला बोलते ह यह कहा था कि प्रधान मंत्री का परिवार है कहां पर और उसी का जवाब प्रधान मंत्री ने कल दक्षर के दौरे के दौरान दिया आज इस वक्त वो ओडिसा में मौजूद है और ओडिसा में प्रधान मंत्री मोदी की मौजूदगी लोगों की बड़ी संख्या के बीच इस वक्त नजर आ रही है जहां पर अभिवादन स्वीकार करते हुए इस वक्त प्रधान मंत्री नजर आ रहा है ये चंडी कोल लोडिसा का ये इलाखा जहां पर प्रधान मंत्री की मौजूदगी इस वक्त है और ये देखे रोड़ शो कितना जबरदस्त और संख्या लोगो की जहां तक कैमरों की नजर जा रही है वहां तक लोगों की मौजूदगी है चंडी कोल में प्येम मोदी का इस वक्त ये रोड़ शो चल रहा है जहां पर लोगों का अभिवादन स्वीकार करते हुए प्रधान मंत्री की गाड़ी धीमे धीमे आगे बढ़ती हुई नजर जा रही है तस्वीरे अगर आप देखेंगे तो लोगों ने अपने कामरा इस वक्त उपन कर रखे हैं और प्रधान मंत्री को क्याप्चर क्यामरे में इस वक्त करने की कोशिश लोगों की इस भीड में खी जा रही है प्रधान मंत्री करोडों की सौगात देने के लिए मड़कर सामने आई है ये सरकार का कारक्रम दाहिनी तरफ आप देख रहे हैं और बाई तरफ जो है भारती जनता पार्टी का कारक्रम जहां प्रधान मंत्री नरिन मोदी पहुच गए है और जन्ट सबास तल पर ही पीम की तरफ से रोडशो किया जा रहा है प्रधान मंत्री नरिन मोदी के साथ में म बीजू पतनाय की पार्टी उन्होंने समर्थन दिया था लेकिन बीजेपी यहां लोग सभा सीटों को और आगे बढ़ाने में लगातार प्यास कर रही है और इसके लिए खुद प्रधानमंत्री नरिन मोदी ने मोचा संभा लिया है जाजपूर में पीम पहुचे और चंडी के साथ ही होते हैं लंबे वक्त से नवीन पतनाय की राज के मुक्यमंत्य की कुर्सी समाल रहे हैं और यही वजह है कि बीजेपी उनके खिलाफ महौल बनानी की कोशिश भी कर रही है इसके लवा कई ऐसे नेता हैं केंडर के या बीजेपी के बड़ी नेता जो यहां से चु के रण में उतर सकते हैं इसकी प्रबल संभावना जाहिर की जा रही है और यही वजह है कि कीस लोग सभा सीटो वाला ओडिशा राज जहां प्रधान मंत्री नरिन मोदी रैली कर रहे हैं ने सिर्फ लोग सभा चुनाओं के लिए बलकि इसकी विधान सभा चुनाओं में भ इसी तरह से ओडिशा बीजेपी के तमाम बड़े दिगजनेता इस जन सभा में जो लोग पहुँचे हैं उनका अभिवादन प्रधान मंत्री स्विकार कर रहे हैं करोडों की योजनाओं की सौगात दी सरकार के कारक्रम में और अब भारती जनिता पार्टी का ये कारक्रम जहां प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी इस वक्त मौझूद हैं प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी हैं और नौ दिनों में ग्यारहा राज्यो का दौरा उनके द्वारा किया जाएगा प्यम मोदी 12 मार्च तक 9 राज्यो का दौरा करेंगे इस बीच वो जमू कश्मीर भी जाएंगे जहां वो दो दिन रुखने वाले हैं अब प्रधान मंत् मंत्री के द्वारा किया जाएगा ओडिशा के चंडी खोल में अभी इस वक्त प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी मौदी मौद लाइफ तस्वीरे फलाल आपकी स्क्वीन पर अभी क्या कुछ यहां पर समीकरण है ये भी आयुश ने आपको वताया इस भी तस्वीरे लगाता आप देख रहे हैं जहाँ पर पी-म का स्वागत किया जा रहा है उनको भेट दी जा रही है और लोग यहाँ पर पी-म के संबोधन का इंतजार करते वे नज़र आ रहे हैं बिल्को देखे बेजन पांडा उनको जिम्मदारी दी गई है यूपी के वो भी आपर मौजूद हैं यहीं से आते हैं मनमोहन सामल पाटी के प्रदेश अध्यक्ष धर्मेन प्रधान और तमाम नेता प्रधान मंत्री नरियन मोदी का स्वागत करते वोडिशा में देखे प्रधान मंत्री का जो परधान है वेश भूशा वो भी बदल जाती है अभी सरकारी कारक्रम में थे प्रधान मंत्री वहाँ उन्होंने संबोधित किया लोगों को सरकार की प्रब्धियां गिनवाई अब जब भारती जंतापाड़ी के कारक्रम में आये हैं तो उन् मावी रैलियां भी कर रही हैं और उसी सिलसले में ये बड़ा मौका एक तरफ धर्मेन प्रधान, दूसरे तरफ मनमुहन सामल, बैजन पांडा, तमाम बीजेपी के राज जिस्तरिय नेता भी इस वक्त मौझूद हैं और ये बीर इंतिजार कर रहे हैं प्रधानमंत्री नरिम की गई है